एक सवाल पूछा है किसी ने कि क्या फैटी लीवर टाइप टू में दूध पी सकता है और अगर पी सकते हैं तो कौन सा पी सकते हैं, टोन्ड या फुल क्रीम। तो आज के वीडियो में मैं इस सवाल का जवाब दूंगा। Namaskar Dosto, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghose है, मैं एक डायबिटीज़ कोच हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो काफ़ी लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है कि अगर फैटी लीवर है तो क्या वो दूध पी सकते हैं, और दूध पी सकते हैं तो क्या वो फुल क्रीम दूध पी सकते हैं या टोन्ड मिल्क पीना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले आप एक चीज़ समझ लीजिए कि फैटी लीवर कैसे होता है। फैटी लीवर आपको फैट खाने से नहीं होता है, ये बात आप लोग समझ लीजिए। जब भी आप एक्सेस कार्बोहाइड्रेट खाएंगे, जब भी आप एक्सेस कार्बोहाइड्रेट खाएंगे तो जितनी आपकी बॉडी को ज़रूरत है एनर्जी के लिए वो बॉडी यूटिलाइज कर लेगा, और जितना कार्बोहाइड्रेट, जितना एनर्जी आपको बॉडी को नहीं चाहिए वो आपके लीवर जो है उसको कन्वर्ट करता है फैट में, उसको फैट में कन्वर्ट करके अलग-अलग जगह पे डिपॉजिट कर देता है। तो आपके एब्डोमिनल फैट इसी के वजह से होते हैं, ठीक है, विसरल फैट भी होता है, तो आपके लीवर के आसपास भी बहुत सारे फैट डिपोजिशन होता है। वो इसीलिए क्योंकि आपके लीवर ही फैट बनाती है, और जब लीवर फैट बनाती है तो बहुत सारे फैट जो है वो लीवर के आसपास डिपॉजिट हो जाता है, लीवर में डिपॉजिट हो जाता है, जिसकी वजह से आपको फैटी लीवर होता है। तो अगर आपको फैटी लीवर है, ग्रेड वन है या ग्रेड टू है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप इस बात को समझ लीजिए कि रूट कॉज क्या है। रूट कॉज फैट खाने से नहीं है, रूट कॉज है एक्सेस कैलोरीज खाने से, एक्सेस कार्बोहाइड्रेट खाने से। जब भी आप एक्सेस कार्बोहाइड्रेट या एक्सेस कैलोरीज खाएंगे तो आपका लीवर जो है उसको फैट में तब्दील कर देगा और तभी जाके आपको फैटी लीवर होगा। तो अब सवाल है कि क्या फैटी लीवर अगर हो गया है तो क्या फैटी चीज़ खाने चाहिए? बिल्कुल खा सकते हैं, फैट से फैटी लीवर नहीं होता है। मैं फिर से दोहरा रहा हूँ, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, बार बार रिपीट कर रहा हूँ, फैट खाने से आपको फैटी लीवर नहीं होता है। फिर रिपीट कर रहा हूँ, फैट खाने से आपको फैटी लीवर नहीं होता है। और अगर आपको फैटी लीवर हो गया है तो फैट रोकना नहीं है, फैट खाना बंद नहीं करना है, एक्सेस कार्बोहाइड्रेट आपको बंद करना है, कार्बोहाइड्रेट कम करना ही पड़ेगा, अदरवाइज आप फैटी लीवर को ठीक नहीं कर सकते। फैटी लीवर को ठीक करना है तो कार्बोहाइड्रेट कम खाइए, फैट ज़्यादा खाइए, तब आप देखेंगे कि फैटी लीवर कैसे आपका ठीक होता है। मैंने बहुत सारे ऐसे मरीजों को ठीक किया है जिनका फैटी लीवर है, उनको हम एक्सेस फैट देते थे, ऑप्टिमम अमाउंट में हेल्दी फैट खाना बहुत ज़रूरी है, हेल्दी फैट खिलाते थे और उनका फैटी लीवर भी ठीक हो जाता है। तो सवाल ये है कि क्या फैटी लीवर ग्रेड टू अगर है तो क्या दूध पी सकते हैं? बिल्कुल पी सकते हैं। और टोन्ड मिल्क नहीं पीना है आपको, full fat cream, full fat milk ये पीना है, और तब जाके आप देखेंगे कि आपका फैटी लीवर जो है वो भी ख़त्म हो जाएगा धीरे धीरे करके। तो अगर आपको फैटी लीवर है तो diaafit डाइट को फॉलो करिए।
diaafit डाइट अगर आप फॉलो करेंगे तो आप अपनी फैटी लिवर को भी रिवर्स कर सकते हैं। ऐसे हमने हज़ारों लोगों की फैटी लीवर भी रिवर्स कराया है सिर्फ और सिर्फ diaafit डाइट को फॉलो करा के। तो diaafit डाइट आखिर है क्या? diaafit डाइट कुछ भी नहीं है, ये एक सिस्टम है, एक प्रोसेस है, एक कैलकुलेशन है जिसको मैंने छः साल की एक्सपीरियंस में डेवलप किया है। इसमें आपको सबसे पहले total daily energy expenditure calculate करना है, उसके बाद आपको 26% या उसका नीचे आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। 1.5 से लेकर 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको प्रोटीन से लेना है और जो रिमेनिंग कैलोरीज बचेगा वो आपको हेल्दी फैट से लेना है। हेल्दी फैट में क्या आता है? नट्स एंड सीड्स, ठीक है, नट्स एंड सीड्स, ऑयल, बहुत सारे ऑयल है जैसे कोकोनट ऑयल है, मस्टर्ड ऑयल है, घी है, ये सारे चीज़ आप ले सकते हैं, चीज़ आप ले सकते हैं। और फुल फैट मिल्क, तो फुल फैट मिल्क अगर आप लेंगे तो भी आपको हेल्दी फैट मिलेगा। इसमें सैचुरेटेड फैट होता है और सैचुरेटेड फैट आपके फैटी लीवर के लिए बहुत अच्छा है। ऐसे बहुत सारे स्टडीज़ हैं हमारे पास। अगर आप सैचुरेटेड फैट लेंगे तो आपका फैटी लीवर भी ठीक होगा। तो अगर आप फैटी लीवर को ठीक करना चाहते हैं तो diaafit डाइट को फॉलो करिए। और फैटी लीवर ग्रेड वन हो या ग्रेड टू हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, दूध बिल्कुल पी सकते हैं। कौन सा दूध पीना है आपको? पीना है full fat milk, full fat milk आपको पीना है, ठीक है, तब जाके आपका फैटी लीवर भी ठीक होगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए क्योंकि बहुत लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है, बहुत लोग डरते हैं दूध पीने से, फुल क्रीम दूध पीने से वो डरते हैं क्योंकि वो कहते हैं कि मुझे तो फैटी लीवर है। फैटी लीवर है तो दूध पीजिए और देखिए कैसे आपका फैटी लीवर ठीक होता है। कार्बोहाइड्रेट को कम करना बहुत ज़रूरी है, diaafit डाइट को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके आप अपना फैटी लीवर भी रिवर्स कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।